पिछले 55 वर्सों से इलक्तिक उत्पात के छेट में जार्खन का विश्वस्नी और अग्रणिय प्रतिश्थान प्रदीफ इलक्तिक स्टोर की नई काई प्रदीफ सिर्ट प्रदीफ स्रस के फ़र्स्टोर पर विश्वस्तर यह ओधनी फैंसी लाइट का विसाल जंग्रह अब आपके घर को लगा एँ चार चाय तो एक बार प्रदीफ सीर्ट आया लेटेस्ट डिजाइन और फैंसी लाइट के संगह को एक ही चत के नीचे बाएं हर रेंज में उपलब्द है मॉडरन फैंसी लाइट का बात साफ प्रदी से वहीं पूर्वी भारत का सबसे पहला प्रतिस्टिक्स शोरू में हैवल्स इंडिया का लॉयड केसी फूलर, फंके, वाशिन मसीन, फ्रिजर, डिफ्रिजर, डिस्वासर, एलेडी टीवी, जूसर, नीक्सर जैसे इलेक्ट्रोनिक आइटम का हैवी कलेक्शन मौजू है इसके अलावा साउथ एशियन लार्जिस फनीचर, मैनिफेक्शनल डेमरो का बेड, सोफा, ड्रेसिं टेबल, डाइनिंग टेबल, ऑफिस फनीचर वगेरा मिलता है इसके अलावा प्रदीफ एलेक्टिक स्टोर में राश्ति और अंतराश्ति स्थर के कंपनियों के उत्पात उपलब्ध है एलेक्ट्रोनिक और एलेक्टिक उत्पात के लिए आपका हार्ट निक्स्वागत है प्रदीप लप्टिक स्टोर और प्रदीप सर्थ मगद पूर की रिड़ी कविता मेडिसन्स पिछले 40 परसों सी स्वास्त के छीट में अनवरत सिवा प्रदान कर रहा है विविन रोकों की इलाज के लिए विविन प्रसिद टॉक्टर अपनी सिवा देते हैं देश के बड़े-बड़े अस्पतालों में लिखे गई दवाईयां यहां मिलती है यह ओडर पर मंगवाई जाती है कविता मेडिसन्स के किलिटे में एकोछ चार शाखायन हैं कच्छरी रोट, ब्लॉक रोट, बड़ा चौक और को रोट यहां दवाईयों में विसेज छूट पी जाती है यहां धनबाद के प्रसिद द्यूरो बनोची के सब डॉक्टर संजे कुमार, बेनलुरू सिटी से आएं सिसू रोग विसेसगे डॉक्टर स्याबर कुमार, धनबाद के प्रसिद चल गुप कुष्टवा यहां रोग विसेसगे डॉक्टर प्रदीट कुमार, जालाल हॉस्पिटल धनबाद के कान नाक और गला रोग विसेसगे डॉक्टर विवेक दोकानिया प्रसिद चेनरल फिजिस्टियन डॉक्टर नीरस सिनहा MD, MS, IVF, स्पेस्टिस, डॉक्टर अर्पितादास अपने मरीजों को देखती है अमारे यहां बाच्पन की जाज, टेस्ट्यूब बेबी, IVF, दुर्बिन से जाज है वो मिलाज दुर्बिन दौरा बचिदानी का ऑपरेशन, बच्च जोकिम गर्वस्था में बेहतर इलाज किया जाता है प्रती दिन अपने मरीजों को देखते हैं डॉक्टर से अपोइटमेंट लेने के लिए स्कीट पर दिये गए नमबर पर फोन करें या समपर करें हम आपके अच्छे स्वास्त की काम ना करते हैं प्यम गर्स पीजी फोस्टल एंड मिल्स कॉलेज में पढ़ने वाली छात्राओं और जॉब करने वाली इवत्यों के लिए घर से दूर, घर के जैसा महौल बिलकुल आपके बज़ट में प्यम गर्स पीजी फोस्टल एंड मेंस आपको मिलता है स्वक्ष और सुन्दर वातावरन के साथ 14 घंटे बिजली पानी और पार्किंग की सुधा साथी मेंस में सुध और स्वाधिस्ट खाना बिलकुल घर के स्वाध के साथ हमारा पता है प्यम गर्स पीजी फोस्टल एंड मेंस धड़्याडी टाउन ठाना के बगल वाली गली हुए हमारा नमबर है 8538987161 पिछले कई वर्सों से आपके सेवा में तत पर कॉलकाता फार्नीचर शहर के बरगंडा में नए एस्क्रूसिफ शोरूं के उद्खाटन के मौके पर 20% की छूट तो इसका फायता आप चल्द उठाए हमारे यहां लाइफटाइम गरेंटे के साथ फर्नीचर दिया जाता है साथ ही आपके मन मताबिक फर्नीचर को डिजाइन करके आपको प्लब कराया जाता है हमारे यहां सोफा, दिवान, डाइनिग टेबल, कवर, डिनर टेबल वहर तरह की फर्नीचर का विसा संग्रा फर्नीचर को देखने के बाद आपके मन को प्रफुलित कर दे, कॉलकाता फर्नीचर इसलिए एक बार आप जरूर पधारे, कॉलकाता फर्नीचर नाम ही काफी है हमारा पता नियर गैली होटल, बर्गंडा, गिरिडी मोबाइल नंबर 9431163101 और 8578880933 नमस्कार आप देख रहे सहर्टाव वश्वस्निय और लोगप्री न्यूज चैनल न्यूज लाइन और दिन भर की तवाँ छोटी बड़ी खबरों के साथ वैंपू अंजले से वस्तार की खुरों के और पढ़ने से पहले लजर डालते हैं आज की फैटलाइन्स के प्रायोजक है सलूजा गोल्ड इंटरनेशनल स्कूल एन एच 114 मोटी ले राइग आपकी सेवा में समर्बित कॉल्कटा फरनीचर एक बार हमारे नए सूरूम में आए लाइफ टाइम गैरेंटी के साथ फरनीचर का विसाल संग्रा क्वालिटी से कोई समझाथा नहीं एक बास सेवा का मौपा अवश्य दे कॉल्कटा फरनीचर नाव ही काफी है हमारा पता गैली वोटर के बगल में बरगंडा सहर में चार साखाएं स्वास्ट के छेत्र में 40 वर्चों से अन्वरत से वा प्रदान करता आ रहा है आपका कविता मेडिकल आपके बहता स्वास्ट की कामना करता है गनपदी सोलर, एकसाइड, एम्रोन, मैक्सिमो, जीनल बैट्री और इन्वर्टर में 5 साल तक की गैरेंटी देता है हमारे याँ सभी परकार के सोलर उत्पार फुखलब दै गनपदी सोलर सलामपुरिया एनरजी विसाइड मनवन वेजिस बरगंडा ग्रेड़ प्रदेश अध्यक्ष मनने के बाद ग्रेडी पहसने पर भाषपाईयों ने बाबुलार मरांडी का किया भवे रूप्स स्वागर पार्टी नेताव मा कारिकरताओं का बढ़ाया उत्षा लोग सभा चुनाओं में सभी सीटों को जीतने का किया दावा करीब अन्ठानबी लाग किलावत से दुख्या महादेव का हो गास स्वांदर एकरण चदर विधायक ने किया स्व्वाग यदिकार्यों वास समेदक को सही तरीके से कारी करने की दीच्चताओं नी मोडरम की साथी तारीक को कर्वला में की गई चादर पोशी बनाये गया अफातिहा अखाणा कमिट्यों ने इस थाने इवं बाड़ों के पास खड़ किये निशाद शार के बरवाटी में पोडरम के अखाणा की प्रैक्टिस के दौरान लूग से जुल सा बक्षों पिता ने खाना में आवेदन देकर अखाणा के दौरान आग जलाकर लूग ढूनने पर रोक लगाने की कीमाग और कार्गिली विजे दिवस पर याद किया गए कार्गिल के जाबाद सहीद नगर भावन में आयर्जित एक शाम सहीदों के नाम कार्गिलम में स्तानिक के परिवार वालों को किया गया सम्मानिक अब खबरे विस्तार से भाष्यों प्रदेश अध्यक्ष मन्ने के बाद बागुलाल मराणी जबुआ होते हुए पहली दफाग गिरिडी पहुँचे जबुआ राद पर्चातार बुढ़वा आहार अलका पूरी सहिट कई स्थानों पर पाठी में ताओ वाग कारीकर ताओने उनका भवे रूप से स्वागत किया गया जबुआ के रास्ती होते हुए श्री मरांडी का काफिला सदर प्रखंड के परचातार होते हुए शहर पहुचा स्क्रम में सदर प्रखंड के परचातार में मति भाग के प्रखंड अध्यक्ष अनिल वर्मा और अनुसुचित जाती के प्रदेश प्रवक्ता सुनिल श्री मरांडी का स्वागत किया यहां से फिर उनका काफिला सहर के बोडो इस्तीत सिवक पूरी में रुका जहां OBC मोर्चा के प्रदेश प्रवक्ताओं विनैस सिंग और पाटी नेताओं के द्वारा उनका जोरदार स्वागत किया गया क्या अटाचा बोड बाटी नें से अटाचा जो जल से घर्र प्रवक्ताचा जहां से एक जाल ज असे घोड़ire थर्ञक्तर agent 2 झाओ ज discovery झालो निटसे! यद झालो जिन्दाबाद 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 ज इस क्रम में प्रदेश अद्यक्ष बावुलान मरांडी ने संबोजित करते हुए स्वागत सत्कार के लिए धन्यवाद देने के साथ ही पाठी नेता हुआ कारीकरताओं का उच्छा बढ़ाया उन्होंने सभी से 2024 में पुना भाषपा की सरकार पूरी बहुत से आये इसका संकर्प लेने की बात दोराई साथ ही जारकन में भी भाषपा की सरकार बने इसको लेकर सभी को अभी से तयारी में जुट जाने का अवाहन किया फारती skills के बोली जाना भी भाषपा की सोलेकशा, पूर दोराः साथ करने की अश्छा, जाना भी सिसके तर्फोर हो ल वेगिन जब सभ जगावक था नहीं छाग्वड़े हैं। तो फिर अमें आपको कीदः मंता करते हैं. वेजा हैं, आप किया श्वागास के दाशियें। और शभी अहां होते हैं। सलें, आपको आपको बंदें, storing पुघूर GG. तो ने विशेश को घालोंगी कुझे भी दन्टवाद याई नहीं लाओ अगाव आपसे कप्डित आंगें के दोजार फोडिस के लिए आरकंग के लिए देज़े के लिए बाहर नहीं हुआ पर फोडिस में भूट सबाका दिनाव नाओ इसे देश में सब्कार बढाव पास् होता है है और बढाव नाओ समय जांगें विए परफिरसें केम्र में वीजती की सखार बने फिरसे नरेंदर मुदी विए ने नितित आंगें के लिए आज़र में हुझा आज़री के लेचर बने उसके लेश्वा ज़ित करते करते कि आज़रा हुआ होँगि एन ए सब जगे लूट ये लूट पो रहे हैं तो इसलिए में आप सो लोगों से कहा हमें इस हुर्ण को दंद करनी है और विकास की कती को आदे माहने को तो फिर इस देश में भी भाक्ति दंदा पार्टि केमेटिंगी मोदी केमेटिंगें सर्कार को बना दिये मागी पर जम्हों विधायक किदार हाजरा पूर विधायक निर्वे कुमार सहबाली कारे समीती सदस्य सुरेश शाव चुनुकांत जलाध्यक्ष महादेव दूबे सांसत प्रतिनिधी दिनेश यादव सिवा निवरित इंजिनियर विनेश सिंग अनेल वर्मा, सुनिल पास्वांत, सुजीत सिंग, संजीत सिंग पप्पु, हर्विंदर सिंग बग्गा, दीपक पंडित, शुरेश मंडल, संदीप डंगेज, मनोज संगाई, संजीव सिंग, दिलिप वर्मा, प्रोफेशर वनीता कुमारी, शालिनी वैशिक्यार सहीत पा पाणियर, बाखुलाल मनन्ण्डी जी का गेदी के धर्ती पर आगमन हुआ, उस अंपने धर्ति पर आगमन हुआ, और इस आगमन में हम लोग मद्यभाग में अपने मडडल अध्याच आनिल कुमार पर्मा के नुदृत में, उनका हारदी का विनंदन और स्वागत किया, औ माठी को शंगठन को आगे बर आने के लिए हम लोग कृत्त संकल्प हैं निक्त रोग और धार्खन के लाल अधनिय बावुलाल मरंदी लोग कर्मत संदखन करता विकास पुरुष धार्खन के प्रथम माननिय मुक्यमंत्री भाती जंतापाटी इधायक दढ़ के नेता और हम स प्रदेश सध्यक्ष बनने के बाद गिरीडी के पावन धर्थी पर पहली बार नगर में हम लोग को सभी भातिये जंता पाटी साहित नगरवाशियों को शीवपूरी वाशियों को एक स्वागत करने का और अभिमन्न करने का और अउसर्ट हुआ है जिसके लिए आज हम सभ सब्सक्राइब निश्चित रूप से चीज दिन से ये प्रदाइश सधेक्ष बने ना सिर्फ भारतिय जंता पाटी के जार्खन के लोगों का बलकि पूरे जार्खन वासियों को एक उत्साती लहर दोर पड़ी है मैं समझता हूं कि इनके बार दर्षन और दिशा निर्देश हमेशा हम सभी को प्लाप्त होते रहा है और आगे भी निश्चित रूप से हम लोग का इनके मादर्षन और दिशा निर्देश में चलकर करके आगामी लोग सभाती चुनाव जो चौदा जार्खन में है सबी सीज़ों पर हम सभी भारती जिन्ता पार्टी के करिकटा एक जूठों कर पिज़े हासिल करेंगे शाथ ही पीधान सबाचुनाओं में भी पूर बहुमत के साथ जारखन में भारती जिन्ता पार्टी की शरकार पनेगी इनी सब्दों के साथ मैं आज हम लोग जो है स्वागत के लिए हम सभी यहां मौजुद हुए बहुत ही सभी जोस्टों के साथ ने उनका स्वागत किये हमारे ग्रिडी मद्द मंदल भाके सभी प्राधिकारी गन और एवंग मेर साथ सब उपस्ची रहे जला मुख्याले से करीब 9 किलो मिटर की दूरी पर उत्तर बाहिन ने उसकी नदीटर परिसीद बाबा दुख्या महादेव मंदिर के सौंदरी करण योजना का सिलन्यास बूद्वार को किया गया बतोर मुख्य अतिती सदर्विधायक सुद्विकुमार सौनों ने परियतन और खेल पूर्ण मंत्राले के द्वारा अंठानमी लाग की राशी से होने वाले सौंदरी करण का बेदीवत रूप से सिलन्यास किया अंठानमी लाग की लागत से पूरे मंदित परिसर में विवा भवन के साथ ही सामुदाइक भवन चेंजिंग रूम और भगतों के लिए कई और भवनों का निर्मान किया जाएगा सिलन्यास कारीक्रम में पूर्ण मुख्या कैलाश यादो समेत काफी संख्या में इस्थानी लोग मौझू थे सिलन्यास कारीक्रम को संबोधित करते वे सदरविधायक सोदेवे कुमार सोनु ने कड़े शब्दों में भवन निर्मान वर्भाग और ठेकेदार को हिदायत द देखने के बाद शुरू हुआ था और लाखों शिवभक्त का गिरडी पुर्वांचल के इस बाबा दुख्या महादियों मंदिर में आस्था जुड़ा हुआ है ऐसे में जितनी राशी से संदर्यकरण का काम किया जाना है उसमें कोई भी गलबड़ी नहीं होनी चाहिए कहा क कारी में अगर गलबड़ी की शिकायत मिली तो अधिकारी और ठेकेदार को छोड़ा नहीं जाएगा बहुत निर्मान विभाग के तस्डियों और जेई स्वें अपनी निगरानी में सारा कारे कराए अह्ञार में एंपनी तुर मीदी प्रवाद आद लिए और लीच्ट अबड़ी में बड़ा गड़ी आप जाए है उलाव ड़ाद ताना हुटार का ऑन्वाद आप रड़ा जाए है तान में अबड़ा आपना आते। जाजिवार जाना जाए है आपना जालाइ परेटन विवाग से लभग एक करोब की राशी से नागरिक सुझाओं के दर्मान और वितास का शिलामयास किया उत्तरवाहनी उसरी के तख पर अवस्थित भगवान शिर्किस मंदिर की इस छेत्रे में पड़ियास था मैंने भी अपना चुनाओ प्रचार कि यहीं माथा टेक कर शुरू किया था और बाबा के असिरवाद से विधायग बना और विधायग बनने के बाद यह मेरी नेतिक जवाब देई थी कि मेरे घर के बगल में अवस्थित यह मंदिर नागरिक सुष्धाम से पूरी चरीके से लहसो एक करोड की राशी एक विती वर्ष में मिली है यह कार्म पूरा होने के तुरंत बाद एक करोड की राशी और मिलेगी और पुरवांचल के सबसे बड़े मंदिर में अधिया कराएंगे और आपके माध्यम से तमाम लोगों से अनुरोध है इस चेतर के जिश्वार में यह फिर्मान हो रहा है तो काम की गुनवत्ता पर भ्यान रखेंगे और एस पर एस्टिमेट काम कराना है जिसे की काम की गुनवत्ता अच्छी होगी तो काम भी ज्यादा मुस्लिम समोदाय के महत्कुन तेवहारों में से एक महरण को लेकर लोगों में खास उ क्ट्रा देखा जा रहा है बुäreन को मुहररं की शाथी तारीक के मौके पर मुस्लिम समोदाय के लोगों ने करवला मैदान जाकर चालव मोझी के साथी इस दोरान इस्थानिया खाड़ा का विडियो द्वारा इमाम पाड़ावा मुहले में निर्शान भी खड़े किये गए। अकीदत मंदों ने जाकर चादर पोसी करने के साथ ही सिर्णी बना कर फादिहा कराया। इस दोरान इंतिजामिया कमीटी द्वारा जरूरत मंदों के मताबिक पानी लगडी मंडाल का इंतिजाम किया गया ताकि यहाँ पर आने वाले लोगों को कोई दिक्कत ना हो। वही साम को सहर के भंडारेडी, तरवडी, स्टेशन रोड, मुस्लिम बजार, पचंबा, विसनपूर, बोडो, कोल्डिहा सहीद बिभिन मुस्लिम महले में इमाम बाड़ा के पास इसलामिक निसान खड़े किये गए और सिर्णी मलीदा का फातिहा कराया गया। इस दोरान इस्थान ये थाड़ा समीटी के युवाओं के दोरा फूरे उस्था के साथ या अली या हुशैन के नारे लगाए गए। अली का दूला राम जहरा का जानी अली का दूला राम जहरा का जानी नहीं जिसका तारीक में कोई सानी समी आसमा इसलिए रो रहे हैं समी आसमा इसलिए रो रहे हैं लुटी कर्बला में नभी की निशानी समी आसमा इसलिए रो रहे हैं लुटी कर्बला में नभी की निशानी अली फातुमा की निगाहों का तारा चलारन में जिस तम नभी का दूलारा अली फातुमा की निगाहों का तारा चलारन में जिस तम नभी का दूलारा हचारो ही जानिब का इामत का साया जमी फट गई आसमा धर धर आया हर एक आखु में आगाया घम का पानू हर एक आखु में आगाया घम का पानू लुटी कर बला में नभी की निशानू खिले भूल जख्मों के नाजुक बदन में है जख्मी मगर मुस्कूरा ताहरन में सुलक्ती जामी पर इबादत तो देखो नभी के नावासे की हिम्मत तो देखो कभी हार जुल्मों सी तमसे ना मानी कभी हार जुल्मों सी तमसे ना मानी लुटी कर बला में नभी की निशानी कभी हार जुल्मों सी तमसे ना मानी लुटी कर बला में नभी की निशानी है हुसें का सर कभी भी जोरो जबा के आगे जुका नहीं है बता रहा है वला तकूलो नखाओ धोखा ऐ दुनिया बालो बता रहा है वला तकूलो नखाओ धोखा ऐ दुनिया बालो अज़े भी हमारे ओदेदरान मेंबरान कमाम का सहयोग जारी है कमाम लोगों की ताउन से कमाम लोगों की मदद से ये कमिटी बहुत अच्छा इंतर्जाम किये है आने वाले दिनों में भी इसका पुरा ख्याल रखा जाएगा मैं तमाम वोदेदरान का मेंबरान का तमाम को लोगों को मैं सुपर गुजार हूँ जिनों अपने महनत और काउन से यहां तक अन्जाम पहुंचाया और मैं पर्शासंग का भी शुपर गुजार हूँ असकर नगर निगम का जो के बहुत अच्छा इस्पोंस मिला है और मुझे उम्मीद है कि आइंदा भी मिलेगा आज मोहरम की सात्मी तारीक है और आज सीडार डी करवला में जो भी मनत मंगते हैं उसको फुरा हो जाते तो अपने मुर्गा और खस्ती लेक आते हैं और इहीं जबहा करा कि पातिया प्रहाय के उसके बाद आते तुर अगर करवला में लुगा करम अबादिया करम होते हैं लोग अपने मुनत को फूरा गयाते हैं और करवला का बहुत एक साल पुराना हिस से कब से होस्ट भी समाने तरह तरह आता जाता है लेकिन एक जिसे से बात यह है कि इस पार जैसे इसे आतर तरह मैंने हम भोग भी इंतियाम में फसिलेटी देने के लिए ब्रूप जो आने और उसे तक तो दिक्कत में पानी के वबस् समसिया हीटा है चाहिए लखडी है सारक कमेटी की तरह से दिया जाता है और इस पंचाज की मुख्या के परतिनी जाते मानिये सदर विधाई जी को बहुत बहुत धनेवाद बधाई देते हैं कि तहवार के मौके पर इससे पहले जनाजा सेट के जो की सेट लगाए और वज सब्सक्राइब देते हैं कि आप भी आके हम लोग को सीडाटी पंचाद करवला के रोणक भाएं फुना सीडाटी पंचाद वासियों के जाओंओं की और से घर सारी घर मग्दम बधाई मुवारक बाद सुद्धिया भास्पा महिला मोचा के द्वारा सदर प्रखन के उद्नाबाद में मिलिट उच्छा मोटा अनाज महकिसां समान समारो का आयोजिन किया गया भास्पा महिला मोचा के द्वारा सदर प्रखन के उद्नाबाद में मिलिट उच्छा मोटा अनाज महकिसां समान समारो का आयोजिन किया गया महिला मोचा की जुलाद्यक्ष शंगीता सेट के अध्यक्ष्टा में आईजित कारिकम के शिर्वात महापुल्चों के तस्वीर पर पुश्प अर्पित करी गई कारक्यम में बतौन मुख्या तिती महिला मोचा की प्रदेश प्रवक्ता कुमकुम देवी जिला परशद अध्याक्ष मुनिया देवी मौजू थी कारक्यम का दौरान बताया गया कि लोग बजार का अनाज खाने से बचे और मोटा अनाज का ही सेवन करें जिससे स्वास्त ठीक रहता है कारक्यम में काफी संख्या में भाजपाई गन मौजूद थी गुल गए गुल दी माण वा तो जोड़ी और मौजूद थी कि इतना आधर मिलता है कि हम लोग का भारत का जीना चोड़ा हो जाता है उसके बाद का सी विष्णात का भी है हर जगा समातन धर्म हिंदू यह धर्म और अथा का भीशे है यह हमारे मोदी जी के पराद के परारा का भारत सुनता है और अभी हमारा भारत के पराद अपिनी बोलता है तो पुरे पीच के अधि सुनता है महिला मोर्चा के राष्टिय एवं पर्देश समीति के निवेशा अनुसाद मिलेट उत्सव मोटा अनाज मा का कारिक्रम गृड़ी के उद्नाबाद ग्राउं में रखा गया है मैं माणने पर्धान मंत्री जी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगी कि ये मोटा अनाज जिसकी उपज करने के लिए किसान जो एसो छोड़ दिये थे उन्हें फिर से प्रेरित किया जा रहा है उनके द्वारा और इस अनाज मोटे अनाज का जो एसो भोजन बना कर आज हम लोगों को मैलाओं के बीज में वीत्रन करना है और उन्हें मोटा अनाज के उप्योग के लिए प्रेरित करना है और इसी निमित कुछ किसान भाईयों को और बहनों को सम्मानित करने का कार्जगरम किये हैं मैं पुनह मोदी जी को बहुत बहुत धन्यवाद यों आभार ज्यक्त करना चाहूंगी कि जो विविन प्रकार की बीमारियां यह बजार के जो चावल वगेरा जो खाने के बाद होती है यह मोटे अनाज खाने के बाद शेवन करने के बाद लोग स्वस्त रहेंगे और शहनाई बैंक्वेट हॉल शाधी विवाक, रिंग सर्ववन, बर्थडे सलिब्रेशन, कॉर्फरेंस, फैमली मीटिंग, किटी पार्टी, कॉर्परेट मीटिंग आधी के लिए शानदार बैंक्वेट हॉल, शहनाई बैंक्वेट हॉल, यहां आपको उकलब कराते हुए, खु बश्यादी कर्म हॉल, च सकतने कर्म आपको खुे लिए म कि फैंक्वेट सिब्स्मा तो June 2023 for 11th, for science, commerce and arts. Additional features, dedicated computer for each student, well-equipped science lab, special focus on sports, yoga, meditation, Zumba classes, big playground, fully dedicated interactive smart classes, CCTV surveillance, transport facility, address near G.T. Bagaria, hospital grade. पोड़ों दिर्कावंडब के पीछे सिर्फ जीवन धारा नर्सिक होमी, आईश्मान योजना के तहद गोल्डन कार्ट भारियों का मुफ्प में बचेदानी का ओप्रेशन, अर्सिती रोग, हर्णिया, बोल ग्लाडर, पत्री, अपेंडिस के अलावा, कई तरह के ओप्रेशन की स्विधा उप्लत है, प्रसित कंसर्टेंट सर्जन, डॉक्र उत्तम जलान और इसरीवों प्रसुती रोग विशिता गिये, डॉक्र मनिशा जलान द्वारा संचाली, इस नर्दिंग भो में 24 घंटे, आपासकाल सेवा, आदुनिक ओपरेशन सेटर, एसी तथा नन एसी के बिन, जेनल वार्ट, कल प्रस्कॉपी, लेप्रोस्कॉपी, तुर्बीन द्वारा पेट की जार्ज, अर्ट्रा सोनोग्राफी, एक्स्रे मशीन, इसी जी, 24 घंटे खार्मेसी, 24 घंटे पैथलोजी वा, पार्सित की स्विठा उपलब्द है, तो स्वास्रिलाफ के लिए, जीवन धारा नसी हो, गि गौबंटक के पीछे, गिरिडी की पहली दुकान, जहां एक ही छट के नीचे आपको मिलेगा संपोन रेज, जी हां हमारे यहां रेमें, सिया राम, रीड अन टेलर, लिनें क्लब, सैंचूरी, अर्विन के लावा और भी कई ब्रांड की सूटिंग अन सर्टिंग के लावा कई कम्पनिया जैसे स्पार की, फ्लू के जीन्स भी उपलब्ध है, साधी लक्षपे पट्टी, सुभास, मीनु साडी, सूमन, बैंगलूरु ताग, सहित कई ब्रांड की साडिया आपको यहां उचित मूल्ये पर मिलेगी, इसके अलावा हमारे यहां सलवार सूट, रेडि मूल्ये पर खरीद सकते हैं, इतना ही नहीं, इस वेडिंग सीजन आपके लिए हमारे यहां है खास कलेक्षन, क्योंकि हम सजाते हैं दूल्हा दूल्हन को खास अंदाज में, तो हॉलसेल रेट में हमारे यहां करे खरिदारी और अपने पैस से एवं समय की बचत अवश्य क तो एक बर सेवा का मौका अवश्य दे, हमारा पता है स्री संजीब टेक्स्टाइल बंटी बाबू की दुकान बड़ा चौक ग्रीडी कॉलिज रोड रेलवे ब्रिस के शमय बस्थित पावित्री हॉस्पिटल जिले भर में लोगों को बहतर चिकित से शेवा प्रदान कर रही है यहां ग्रीडी के जाने माने प्रसिद्व अनुपवी हर्टी व नसरोग के विशे सके डॉक्टर रिते सिन्हा की निगरानी में हर्टी फ्रेक्चर नसरोग आदी का बहतर रिलास किया जाता है तो हमारा पता याद रखे पावित्री होस्पिटल, कॉलेज रोड, रेलवे प्रिस के शमीब, सिहोडी ग्रीडी उतकरिस्ट सेक्चा, अधभुद वातबरन, भव्वे इमारात और हर्चेत में उपलब्दियों के एक लंबी सूची जी हाँ, जारकन के सर्वसरेस्ट स्कूलों में उन्नता प्रध्योगी की सुविधाओं के साथ CBAC बोर द्वारा मान्यता प्राप, सलूजा गूल्ड इंटर्नाशनल स्कूल में क्लास नर्सरी से स्टैंडर्ड टूल तक की पढ़ाई होती है इस विध्याले में highly qualified and professional teacher, top quality education, very cool environment, apple education program, modern science lab, math lab, robotics lab, suited out zone, computer classes, music classes, boarding and green campus, reach library, art in class, swimming classes, large playground for school, top classes, auditorium for cultural activity, saadhi day boarding and hostel ultra modern facility हमारा पता है सलूजा गूल इंटर्नाशनल स्कूल एन एच 114 मोधी लेदा गिरीडी स्रीविश्वनाथ नर्सिंग होम गिरीडी का multi-specialty hospital है इस hospital में डॉक्टर S. की डुकानिया जर्नल सर्जरी एवं लैप्रस्कॉपी, यूरोलोजी, स्टी रो, हटी रो पिशे सक्या, डॉक्टर नीरस डुकानिया, जर्नल एवं लैप्रस्कॉपी सर्जन, एवं सीनियर रेसिडेंट डिपार्ट यूरोलोजी, अपोलो इस नर्सिंग होम में इलाज की सुविधा उपलब है, इस नर्सिंग होम में ICO की सुविधा भी उपलब है, जर्ना मलेरिया, टाइफर, प्रसाव, हाइट्रोसील, हर्निया, अपेंटिक्स, बावसील, बोल्ड व्लैडर, स्टोन, पेट का कैंसर, किट्नी का पत्री, बच् इस नर्सिंग होम में इस नर्सिंग होम का पत्री, बच्छ की दुनिया का बाच्छा, स्टी क्वाइलिटी प्रिंट, हमारे यहाँ, फ्लैक्स वनिल, शादी कार्ट, पॉलिटिकल बैनर्स, ग्लो साइन, होर्डिंग्स, वन्वे विजन, क्लोथ प्रिंटिंग की साथ- पोस्टर्स, विजिटिंग कार्ड, पंप्लेट, कलर प्रिंटिंग, बाद्दे बैनर, मैरिज बैनर्स, पोस्टर्स, सहित, बिलबोकादी प्रिंट की सुविधा उचित रेट पर उपलब्ध है, आप हमारे यहाँ, एस डी क्वाइलिटी प्रिंट में, अपसट प्रिंट प्रिंटिंग, डिजिटल प्रिंट, मल्टी कलर प्रिंट की सुविधा ले सकते हैं, बर्णवाल, फ्लेक्स, और टाइप आफ प्रिंटिंग, हमारा पता है, बर्णवाल, फ्लेक्स, बक्सिटी रोड, गिरिडी, मुबाइल नमबर, 9263636326 नर्सिंग के छेत में गिरिडी के लोगों के लिए सुनहरा अपसर, यहां के एक बड़े संस्तान जीडी वगेडिया हस्पिटल के दूआरा, जीडी वगेडिया नर्सिंग स्कूल के सुरुवात की गई है, चारकर नर्सिंग परिसद, चारकर सरकार सहिमानियता प्राप, बारवे पास्ट छात छात्राओं के लिए मैडिकल के छेत में सुनहरा अफसर्ड जीडी गिरेडिया नर्सिंग स्कूल में सत्र दोहजार तैस से दोहजार पचीस के लिए नामंकन प्रारम है। ब्रेक के पाद आख समी दर्शों को पास्ट पास्ट है। वही महरब के अखाड़ा के दोहरान योगो द्वारा किये जाने वाले प्रदर्शन के बीच आग का लूग दुन्ने सहीत आग से जुड़े कई प्रिकार के करतब दिखाते हैं। जो ना सिर्फ आखाड़ा में शामिल लोगों के लिए जानलेवत साबित होता है बलके इससे आग लगी की बड़ी घटनाए हो सकती है। बीती राज सहर के बरवाड़ी पुलिस लाइट के पास आखाड़ा कमीडी द्वारा कराय जारे प्रैक्टिस के भी आग जलाकर लूग धुनने के दौरान एक 14 वर्सी आवेश रजा चपेट में आ गया। जससे वाग गंभी रूप से जुलस गया। आनन फानन में उससे अस्पताल ले जाए गया। जहां उसका अपरात्मी की उप्चार करने के बाद ग्रैफर कर दिया गया। मामले को लेकर बच्चे की पिता मुहमद एसार अंसारी ने नगर खाना में लिखित आविदम देकर शिकायद भी की है। इस संबन ने बच्चे की पिता ने बताया कि उनका बच्चा मौके पर खाड़ा था। तबी अचानक एक यूवक आग जला का लूप दूनने लगा। जो उसके बच्चे के चहरे पर लगा। और वा गंबी रुप से जुलस गया। उन्होंने प्रसासन से मामने में कारवाई करते हुए कहा कि मौहरम क्या खाड़ी की दौरान इस तरह की करतब पर रोग लगाए। आनि कोई बड़ी घटना भी हो सकती है। 24 तारीक रात्रीक करीक ग्यारा सावाए ग्यारा वजे बीच में मौहरम के पांचमी तारीक को जो है। लोग आया। उसके बाद यहां पर लुग जलाया। लुग जलाने के करम में जो है। जुनता था और छोड़ देता था। यह मैंने अपने अंखों से देखा। उसके बाद मैं अपने दर्वाज़े पर ख़ड़ा था, मेरा बेटा कुछ मेरे थे ख़ड़ा था। यह पूंगा के पास। वहाँ से आग शूटा, आग शूटने कबाट मेरी बेटे के मुँझ में आग करके लगा। लगा लगने के परशात पूरा जल गिया जो आप सभी दर्शक देख रहे हैं कि इतना जला हुआ है पास्पोरेस्ट के लोग अगल बगल वाली लोग बोल रहे हैं कि कुछ नहीं है आप जला है तो जरासा तो जोसाई गही है जरासा जोसाया हुए उसको लगता है और जिस ल हावा अपराद को दे रहा है इस लोग परशासम को भी मैंने ख़बर किया तो परशासम जो है बोले कि अभी गारी भेज रहे हैं और अभी तक नहीं आया इस करब में अगर किसी तरह का यह तो खैर हमारे साथ हुआ और अगर गैर मुस्लियों के साथ होता तो क्या होता इस सिपाही भी हो दो सिपाही भी हो तो उसको भेज करके तुरेंट को जो है मौने को सांध या रखा रखा करने की चेश्टा करें अगर लेट आप लोग करते हैं परशासम लेट करता है तो बड़े अपर यह घटना घटने की संभावना होती है और अगर इस टेंग पर पहु कियें कुछ ने हुगा देखें उसको जला दिंगा दूसरी बार पचेश तारिफ को मैं रात भर हम लोग बैट करके हमारे घर में लोगों को रहा हो इसलाज करता रहा इसलाज करता है खंश पेसे कंबार कीजिए और लिख करके रैफर कर दिया गया कुछ नहीं हुगा बुल पच्छे का आंक नहीं खुल रहा है और अभी अभी आपने देखा या देखेंगे कि मैं आप कैसे की तरह से सफाई कर रहा हूं या जखम को कैसे सफाई कर रहा हूं और रिकावरी कर रहा हूं मैं अपने गौरतलम है कि गिर्डी में शांती और सुहादर पूंट के साथ मोहरम का तैवार मनाने के अपील कि साथ पुलिस प्रशासन वा जिला प्रशासन द्वारा सांती समीती की बैट के आयोजित की जा रही है लेकिन अब तक मोहरम के अखाडे में लुक धुनने सही आग से सम्मनि पर अन्यकर्दब का प्रदर्शन किया गया तो किसी हाथसे से इंकार भी नहीं किया जा सकता है कारतिल विजय दिवस के मौकर पर रेडी में कई कारिक्रमों का आयोजिन कर शहीदों को याद किया गया इसक्रम में वेटर्न ओर्गनाइजेशन ओफ गिरडी एमम फाइटिंग ग्रूप के सानी को द्वारा नबर भवन में एक शाम सहीदों के नाम कारिक्रम का आयोजिन किया गया कारिक्रम का उत्खाटन बतोर मुक्यतिती सदर विधायक सुदेवे खुमार सोनू जम्मो विधायक किदार हाजरा उद्योक्वती सरदार गुन्वन्थ सिंग जीब सदर से प्रभादेवी प्रदेश अचीव नरेश फर्मा सहीद अन्यातित्यों ने सयुक्तुरूब से कि कारिक्रम के दवारां डिस्टाफ अगादमी कलाकुंज आनंद ग्रूप के बच्चों द्वारा देश भक्ती कारिक्रम की प्रस्ती उत्यकी गए महीं जुले के पूर्वी सैनिक परिवार के लोगों को समानेत किया गया और इसके बाद तयार रहेंगी स्मार्ट और आजा है मैंच पर इसके बाद हमारे मुक्तिती का कोई और भी आगे कुछ कार है तो इस चांस के बाद को के बालत वोगों के लाद प्रक्राम की ब होग ईप्राबस को है कि ङुआ मैंच रहींनी नह साम आगे तो कि अ अात जर खईब लुड्या होचि आफ जाम जार सबयनिो कर वहां आधोर खार, हैं रहां। वहां। आप्रार शारार वहां। उहांद। उहां उहांद। वहां का थार कारेग्रम को संबोधित करते वे आतितियों ने कहा कि कारगिल के युद्ध को याद कर आज भी हर एक भारतिय का मन काप जाता है वहीं हमारे देश के वीर जवानों ने जिस जाबाजी के साथ कादिल युद्ध पर विजय प्रात किया है उससे हर एक भारती का सिर गरु से उचा हो जाता है काया कि देश के वीर शहीदों की याद में इस प्रकार की कारिक्रम का आयोजन किया जानक काफी सराहनी है वो तमाँ मेरे सामने अद्माँ के बिल्पीस हमारे साथी तिया है कि आओऊ है थे जोगार हमारे हो एक वार में मैं आप से सभी बतेटेश बढ़ जाता है भीरत से धन्यवात पर पांगी। इस दिन तक देश हैं, फिर तक दास्ट में अपने सही को प्रती प्रतक जताबाएं। यक्त करने का यह तरीव अभुदा है। और आज पुना नास्ट अपने सही को प्रतक देश्ट में अब हारी आसा मुन हैं क्योंकि प्रतक देश्ट में इस देश्ट सुरूख को पचाए रखाए। भारती असरां के इतिहास में गादिन देश्ट से पहुत साज़ पढ़ाओं है। जाये को एड़ी फुनी को अब हाँ पुका प्रतिश्ट में के पीच्व भारती से आप पुदूए बात रखाए। कि दुस्टां के तरफ से प्रत्म पुष्ट में भाग में आथा। जो तिह पुष्ट में भाग पिस साइकों की में आपाई आज़ा है विदिया अपड़ी आपी। एक अपक्त प्रतिश्ट में जाखन भी बुष्ट होता है कि जड़ी प्रचे कराता है तो हमें भी ज़ता है कि किसी जाखने जबेट देट रहे हैं इस देश की से अगयों ही है इस देश की जनता के दिन सब्च बहराम दिया। काद्य का यूद मिश्ट क्रूप से भारत या समिताफ़क की बच्छोबा प्रभूट होने की जड़ा है। हमारे सेगर्टी साथ ने विश्टाब से उस काद्य की तमाम बादों को बढ़ाया। लेकि यहीं किता ही पैर है कि 500 सजाथ से लिकों की शाहतत के बाद भी पीश तो ने विश्टी पैर अपने सेना और ने मेंट्रिक के साथ ख़़ा था। वास्ता में बहुत ही प्रतिष्टि और एक हमारी देश की शान को उच्चा करने वाला बहुत सुंदर काजक्रम जो कि आज बन सजाया गया है। हमेशा की तरह जिस तरह यह दिलों में रखने वाली बात है यह 26 जुलाई 1999 जब कारगेजिद में विजय पताका लहराते हुए हमारे देश के जवान लोटे इसमें कि कई शहीद हो गए कई खायल होके लोटे और कई भुखे प्यासे वहां लड़ते लड़ते और अपनी व बड़ी शान है कि जो विपरित प्रस्थितियों में भारतिये शेना ने जो शौर का परदर्शित किया उसकी आज हम लोग याद दिवस मना रहे हैं और यह विजय दिवस हम लोग के लिए बहुत ही महत्पुर्ग और प्रतिशित काजक्रम है जिसमें की हम सभी में आज एक नागरिक में आज हम देश प्रेम की भवना को और भर सकें देश के प्रुपी प्रेम जगा सकें यह बहुत बड़ा काजक्रम और बहुत ही सुन्दर काजक्रम सजाए है इसके लिए मैं काजक्रम के और नाइजर सभी को विशेज धन्यवाद देता हूं काजक्रम के आयोजन टीम के पूर्ग शैनिक नवनीत कान सिंग ने कहा कि कालगिल विजे के 24 वर्ष पूरे हुए कहा कि यहां कालगिल युद के दारान शहिद हुए बारत मा के वीर सपूतो के स्रदांजले के लिए आहूत किया गया है विजे दिवस के उपर 24 वर्ष हमारा पूरा हुआ है तो इस काजक्रम के ताहर इस जीले में पहली वार विटन और्गनाइसेशन ऑफ जार्खेंड गेरिडी इनिक और फाइटिंग फोर्ष के द्वारा उनके स्रदांजले अर्फन के लिए एक साम सहीदों के नाम काजक्रम को किया गया इस काजक्रम में इस्टाफ ड्रिब एकडेमी के बच्चों के द्वारा परफर्फर्मेंस हुआ कला गुंच के बच्चों के द्वारा परफर्मेंस हुआ अनल ग्रोप के द्वारा परफर् सब्सक्राइब कि इसका मूल पुद्देश्च आज के काज करम का है कि गिर्डी जीले में भी युवाओं को अंदर वो उत्सा आए देश प्रिम आए और जो अभी तक इस गती में इस और देश भक्ती में बहुत कम बच्चे जा पा रहे हैं तो उनके अंदर भी इस उत्सा को बरकर जादे से जादा संख्या में जाए आज अगर फुर्ट्ट्राइनिक की बात करें तो कुछ गिने चुने लोग ही है कार्गर वीजे डिवर्स की मौकी पर कार्गर वीजे दिवस के मौकी पर बूदवार को गेड़ी में भी पूरिप्सा के साथ जस्त मनाते हुए शहीदों को याद किया गया इस मौकी पर बी एनस डिवे स्कूल कार्गर सहीद समारक में कार्गर के जाबास सहीदों को श्रधान जली दी गई रिटाइड आईएस टाबर अनस इगने ज़वारान कार्गर समारक में राष्ट धुल फहराया और सलामी देते हुए कार्गर के जाबास सहीदों को याद किया मौकी पर रिटाइड आईएस ने कार्गर के युद को देश का गौरब बताते हुए कहा कि पूरा देश आज जाबास सहीदों को याद करता था यस दारानी स्कूल परिसर में ही ए छात्रों के बीश कार्गर युद पर ही ट्राइञ प्रत्योगिता का भी आईउजन किया गया जिसमें कई चात्रों ने हिस्सा लिया और कार्गिर के जाबाजों को पोशल को अपने पेंचिंग के माध सिक्षकों की खास भूं मिगाल गी। देश के जो लोग गुष्पेठी लोग जो वारे गुष्पेठी किये थे उन्हें भगा दिया गया और कायरता पर उनके रूप भागे इतना डर से भागे भारतिया से तोवाई की ध्यास बन लिया कारिकिल का देवस्त में जिन लोगों ने बजलान लिया उनके प्रदी हम सर भी आफ़त आती है तो इस बीटा के साथ लड़ते हैं तुरे दुनिया में उसकी गौरों गाथा गाई राती है दलितों को भूमाफियाओं की नजर दलित लोगों को भूदार में मिली जमीन पर बनी हुई है और उस पर कब्जा करने के लिए नए नए हदकंडे अपनाए जा रहे हैं ऐसा ही मामला बेंगाबाद थानच्षेदर के करनपूरा में देखने को मिला जा पिड़त परिवार के 75 डिसमिल जमीन पर कुछ भूमाफियाओं द्वारा जबरदस्ती बाउंडरी वाल दिया जा रहा था अलाकि लोगों ने जमीन के घेरा बंदी कारे को प्रसासन से इंसाफ की गुहार लगाई है जमीन जो से बंदवस्ती मिला हम लोग का जदा नाम से और को मुसल्मान भाय जैसे हुकम नमाव बना के बेच दिया है तो कोई दलाल ले लिया तो जमीन पर हम लोग जब चाड़ते हैं तो पुलिस यहां आकर काम करवाता है जब हम लोग आते हैं तो वो लोग गाली कुल हम लोग को भागा देता है तो हम लोग है जाते हैं कि जो निरले फैसला है हम लोग भी पेपर देखे और अपना भी पेपर देखावे जो निरले फैसला हुटर ले अज़ी है जब से साधी हुआ है तब से हम यहां जोंटरा मडगा रुप रहे हैं अच्या है तो दूसरे हैं को दलाल लोग बेच दिया है अच्छा हमनी तो जाने ना ही हमनी तो कमा खाव में लागा लिया तब बेच इदे ले ता हमनी आप पता लाग लेजे ना जाए करनपूरा मेरा पर दादा के नाम है बढ़न रभिदास मतलब बढ़न चमार तो इसको बंदबस्ती जमीन मिला हुआ था अच्या किना शड़े अठारो कथा तो को दलाल ने फलोशी से कभी जमीन बेच दिया तो जनकारी जब बांडरी होने लगा उपेंदर थर्माने शिं जमीन भिखा हुआ है तो परजायत ने बैचा है तो जमीन के से विक्री हुआ जिसका जाम मेरा पर दादा को नहीं भिक्री किया है देपक उसवामे के साथ हुई चिनताई और मारफीट के आङकार किसानमंस ने पंचयाट कराया हो जадिया पुलिस दवारा अपरादियों के विरुत प्रात्मिकी दर्श करने इवं गिरफतारी करने के आश्वासन मिलने के चार दिन बाद भी पछंबा पुलिस दवारा अपरादियों के विरुत प्रात्मिकी दर्श करने इवं गिरफतारी करने के आश्वासन मिलने के चार दिन बा पचनबा पुलिस द्वारा अपरादियों के विरुद कोई कारवाई ने किये जाने पर आत्रोश व्यक्त करते हुए आंदोलन की रन मीती तयार की करते है के अध्यक्ष अवधेश कुमार सिंग ने कहा कि अपरादियों वंध्रस्ट पुलिस पदालिकार्यों को संग्रप्षन देकर जिले में अपराद को बढ़ावा दिया जा रहा है जिसका कोई भी धार्मिक संगठन समाजिक संगठन और राजनितिक गल के लोग इस्थाने प्र छेड़ खानी के जूटे मामले में जेल में डाल कर हमें अपनी जमीन को भू माफियाओं को देने के लिए विवश्च कर देंगे तो या ठाना प्रभारी की गलत फहमी है कि इछले गुरुवार को हम लोगों ने डियाईजी साहब हजारी बाद के काराले में जाके चिंते का जो घटना हुआ है उसका वीडियो जो है शो पेंड्राइब में किया डियाईजी साहब के काराले से आश्वासन मिला कि निश्ची ठूट से इस मामला में प्राक्मिकी प्राधी जब तक गिरफतार नहीं हो जाते तब तक किसान मंच चाहे सालों भर अंदोलन क्यों करना पड़े यह आनदोलां करते रहे और इसी के साथ किसान मंच के लोगों का एक नारा है कि जो हमसे टक राएगा गाईटे झाल आवाज दौ हम एक है अवाज दो हम एक है ते खानी औरका किसान मंच जिंदाबाद prof दिपक कुमार को जो अंदर कर दिया जूठ मूट वे यह भू मफिया जमीन उला, वो लो मिल गया है सब गाहँ उला मिल करके जूठ मूट वे जमीन को चाह रहा कि हाँ हडप लें, वो हडप केने लिए हम अना परभारी भी मने उसको साथ दे रहा है, हम लोग गरीब गुर्य हम चाहते हैं, हम चाहते हैं, जमीन को बचा कर रहा है, ताकि क्यों जमीन को मने कि हम चाहते हैं, कुछ इसमें मनाइने लिए, दस के सुविस्ता लिए हम चाहते हैं, जमीन रहेगा, दस को भलाय होगा, जमीन बचा कर रहने चाहते हैं, और भू मफिया किसी तरह हमको मजब करें कि जामीन को उसके लिए जिंदा वाद जांस होगा किसान मंज हमरा साथ दे रहा और साथ बेड़ा आज के अंत में बस इतना ही तक्सक के लिए दीजिए पुलिटी को एजाज भनेवाद झाल